नमस्कार साथियों, प्रस्तुत है आधुनिक भारत का इतिहास। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो कृपया इसे subscribe कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए। Thank you, धन्यवाद। प्रस्तुत है भाग एक, प्रस्तावना से लेकर 18वीं सदी का पूर्वार्ध। प्रस्तुत है भारतीय इतिहास एक नज़र में, indian history at a glance. प्राचीन एवं मध्यकालीन भारत। किसी देश का इतिहास अविभाज्य अर्थात इनडिवाइसिबल होता है। हम अपनी सुविधा से उसे विभिन्न कालों में विभाजित करते हैं। फिर विभाजन का आधार किसे बनाया जाए, ये भी अपने आप में एक महत्वपूर्ण प्रश्न होता है। जैसा कि हम जानते हैं कि ब्रिटिश विद्वानों ने भारतीय इतिहास का आधुनिक अध्ययन किया था आ, और इस क्रम में एक ब्रिटिश विद्वान जेम्स मिल ने इतिहास का काल विभाजन हिंदू काल, मुस्लिम काल और ब्रिटिश काल में किया। यहाँ विभाजन का आधार धर्म को बनाया गया। परंतु भारतीय इतिहास लेखन की नवीन धारा के विकास के साथ जेम्स मिल का ये विचार पुराना पड़ गया और इसे अस्वीकृत कर दिया गया। उसकी जगह आ, इसका नया नामकरण प्राचीन काल, मध्यकाल और आधुनिक काल अर्थात एंशियंट पीरियड, मिडिवल पीरियड और एंड मॉडर्न पीरियड के रूप में किया गया। साथ ही इतिहास के विभाजन का आधार प्रवृत्तियों को बनाते हुए कालक्रम का विभाजन पृथक रूप में किया गया। प्राचीन काल का आरंभ मानव सभ्यता के विकास से लेकर लगभग 750 ईस्वी तक रखा गया है। पहले राजवंश को आधार बनाकर मध्यकाल का आरंभ उत्तर भारत में तुर्की शासन की स्थापना के साथ ही 12वीं सदी के अंत से माना जाता था। वहीं अब इसका आरंभ 750 ईस्वी के लगभग से माना जाने लगा है, जब भारत में सामंतवाद का विकास हुआ। इसी प्रकार ब्रिटिश पक्षधर विद्वानों ने आधुनिक काल का आरंभ प्लासी युद्ध अर्थात सत्रह सौ सत्तावन से माना है, तो वहीं मराठा पक्षधर जो विद्वान हैं उन्होंने इसे 1761 में पानीपत के तीसरे युद्ध से माना है। तो कुछ मुगल पक्षधर विद्वान जो हैं वो 1707 में औरंगजेब की मृत्यु से ही आधुनिक काल का आरंभ मानते हैं। किंतु हाल ही में एक नया विचार भी उभर कर सामने आया है, वह यह है कि नाइनटीन्थ यानी 19वीं सदी में समाज एवं धर्म सुधार आंदोलन के विकास से ही अर्थात भारतीय पुनर्जागरण के समय से ही आधुनिक काल का आरंभ माना जाना चाहिए। इस प्रकार कुछ प्रवृत्तियों के आधार पर भारतीय इतिहास का विभाजन तीन कालों में किया गया है। सबसे अंतिम काल जो है वह आधुनिक काल है, जैसा कि नाम से ही विदित होता है। आधुनिक काल सबसे पृथक काल है। यह वह काल है जब आधुनिक संस्थाओं का निर्माण हुआ।
फिर यह वह काल है जब भारत में राष्ट्र निर्माण संभव हुआ, परंतु आधुनिक काल का आरंभ करने से पहले, आधुनिक काल का अध्ययन करने से पहले निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। प्रथम, भारत अधिकांश एशियाई अफ्रीकी देशों में उपनिवेशीकरण और आधुनिकीकरण दोनों साथ साथ हुए। दूसरे शब्दों में ब्रिटिश औपनिवेशिक हस्तक्षेप के क्रम में आधुनिकता का आगमन हुआ। नंबर दो, आधुनिक भारत का मूल्यांकन प्राचीन भारत एवं मध्यकालीन भारत से पृथक करके नहीं किया जा सकता। इसलिए आधुनिक काल के अध्ययन से पहले हमें प्राचीन भारत एवं मध्यकालीन भारत के इतिहास में होने वाले महत्वपूर्ण विकास की भी संक्षिप्त जानकारी होनी चाहिए। उपर्युक्त तथ्य को ध्यान में रखकर पूर्व आधुनिक काल में राजनीतिक अर्थव्यवस्था, सामाजिक ढांचे और सांस्कृतिक संरचना की कुछ प्रमुख विशेषताओं को रेखांकित किया जा रहा है। राजनीतिक संरचना। भारत एक महाद्वीपीय आकार वाला देश रहा है, यद्यपि यह एक उपमहाद्वीप है। उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में हिंद महासागर तथा पश्चिम में अरब सागर से लेकर पूर्व में बंगाल की खाड़ी तक का क्षेत्र इसे एक प्राकृतिक एवं सुसंगठित भौगोलिक आकार प्रदान करता है। यद्यपि यह सही है कि ब्रिटिश के आगमन के पश्चात तथा आधुनिक युग के उद्भव के साथ ही राष्ट्रवाद की अवधारणा को जोड़ा जाता है, किंतु यह भी सत्य है कि प्राचीन काल से ही भारतीय उपमहाद्वीप को एक संयुक्त इकाई के रूप में देखने की चेतना रही है तथा प्राचीन साहित्य में इसे जम्बू द्वीप के नाम से जाना जाता था। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में चक्रवर्ती शासक की अवधारणा उभर कर आई। उसे माना गया जो संपूर्ण जम्बू द्वीप पर नियंत्रण रखता हो वही चक्रवर्ती सम्राट हुआ करता था। परंतु एक अखिल भारतीय साम्राज्य के निर्माण में कुछ व्यावहारिक कठिनाइयां भी बनी हुई थीं। वस्तुतः भारत का आकार ही बहुत बड़ा नहीं था, बल्कि यहाँ पर बहुत अधिक भौगोलिक एवं सांस्कृतिक विविधता भी थी। इसलिए किसी भी साम्राज्य को एक लंबे काल तक बनाए रखना व्यावहारिक रूप में अत्यधिक कठिन था। इसके अतिरिक्त सुदूर पूर्व एवं सुदूर दक्षिण के क्षेत्र पर किसी भी साम्राज्य द्वारा नियंत्रण बनाए रखना हमेशा एक बड़ी चुनौती बनी रही। भारत में साम्राज्य निर्माण की आरंभिक प्रक्रिया मगध साम्राज्य के अंतर्गत मध्य गंगा, गंगा घाटी से आरंभ हुई। यह प्रक्रिया लगभग छठी सदी ईसा पूर्व से शुरू हुई। फिर लगभग चौथी सदी ईसा पूर्व में मौर्यों के अधीन एक अखिल भारतीय साम्राज्य का निर्माण हुआ। यह साम्राज्य उत्तर पश्चिम में काबुल और कांधार से लेकर पूर्व में बंगाल और दक्षिण में ब्रह्मगिरी तक फैल गया था, परंतु यह लगभग 150 वर्षों तक ही अस्तित्व में रहा और फिर इसका विघटन हो गया। आगे दूसरी सदी ईसा पूर्व से लेकर तीसरी सदी ईस्वी तक का काल मौर्योत्तर काल का माना जाता है। इस काल में बहुराज्य व्यवस्था कायम रही थी, अर्थात अनेक छोटे-छोटे राज्य अस्तित्व में रहे थे।
इनमें से एक कुषाण एक वृहद साम्राज्य स्थापित कर सके, परंतु इस साम्राज्य का एक बड़ा भाग मध्य एशिया एवं पश्चिम एशिया के क्षेत्र में अर्थात भारत से बाहर कायम रहा था। आगे तीसरी सदी में कुषाण साम्राज्य के पतन के पश्चात गुप्तों का उद्भव हुआ। तीसरी सदी और छठी सदी के बीच के काल को गुप्त काल कहा जाता है। गुप्तों के द्वारा साम्राज्य निर्माण की प्रक्रिया आरंभ की गई, परंतु गुप्तों का साम्राज्य अपेक्षाकृत छोटा था। उत्तर पश्चिम के क्षेत्र एवं नर्मदा से दक्षिण के क्षेत्र पर गुप्तों का प्रत्यक्ष नियंत्रण नहीं रहा था। आगे छठी सदी में गुप्त साम्राज्य के विघटन के पश्चात सातवीं सदी के पूर्वार्ध में हर्षवर्धन के अंतर्गत साम्राज्य निर्माण की प्रक्रिया आरंभ हुई थी, परंतु हर्षवर्धन का साम्राज्य अपेक्षाकृत अधिक छोटा रहा था। साथ ही इस समय भारत में सामंतवादी प्रवृत्ति भी प्रबल हो रही थी। हर्षवर्धन का काल गुप्तोत्तर काल से संबद्ध है। फिर लगभग 750 ईस्वी पूर्व में पूर्व मध्यकाल का आरंभ हुआ। इस काल में उत्तर भारत में प्रतिहारों ने एक बड़े क्षेत्र को संगठित करने का प्रयास किया। इसी काल में दक्षिण भारत में चोल साम्राज्य की स्थापना हुई तथा चोलों ने न केवल प्रायद्वीपीय भारत के एक बड़े क्षेत्र पर बल्कि दक्षिण में श्रीलंका और पूर्व में बंगाल की खाड़ी तक के क्षेत्र पर नियंत्रण बनाए रखा। भारतीय इतिहास में बारह सौवीं ईस्वी के पश्चात के काल को उत्तर मध्यकाल के नाम से जाना गया है। इस काल में उत्तर भारत में तुर्की शासन की स्थापना हुई। इसे सल्तनत काल अर्थात ग्यारह सौ बानवे से लेकर यानी 1192 से लेकर 1526, 1526 तक जाना गया। इस काल में कई राजवंशों ने शासन किया, जैसे इल्बरी वंश अर्थात गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोदी वंश। इस काल में अलाउद्दीन खिलजी ने साम्राज्य निर्माण की प्रक्रिया आरंभ की थी, जो कि मोहम्मद बिन तुगलक के काल में अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंच गई। इसका भी स्वरूप लगभग अखिल भारतीय हो गया, परंतु मोहम्मद बिन तुगलक के पश्चात इस साम्राज्य का विघटन आरंभ हो गया। दिल्ली सल्तनत के विघटन के साथ ही भारत में बंगाल, विजयनगर, बहमनी, गुजरात, मालवा जैसे अनेक क्षेत्रीय राज्य स्थापित हुए। आगे फिर लोदियों को निष्कासित करके मुगल शासक बाबर ने 1526 ईस्वी में मुगलिया शक्ति की नींव डाली। अकबर के अधीन इसने एक साम्राज्य का रूप ले लिया। फिर जहांगीर और शाहजहां के अंतर्गत इसका विस्तार जारी रहा। उसके बाद औरंगजेब के अधीन मुगल साम्राज्य ने दक्षिण में कृष्णा नदी को भी पार कर लिया, परंतु औरंगजेब की मृत्यु के साथ ही एक बार फिर से बहुराज्य व्यवस्था कायम हो गई।
और मुगल एम्पायर या मुगल साम्राज्य का पतन हो गया। इस प्रकार अंग्रेज़ों के आगमन से पहले भारत के राजनीतिक परिदृश्य पर निगाह डालने के बाद निम्नलिखित प्रमुख तत्व सामने आते हैं। भारत में साम्राज्य निर्माण आरंभ से ही एक आदर्श मॉडल रहा है और समय समय पर इसके लिए प्रयास भी होता रहा। फिर भी भारतीय इतिहास के अधिकांश काल में बहुराज्य व्यवस्था ही कायम रही। समय समय पर साम्राज्य बनते रहे और फिर टूटते रहे। दूसरे, जब एक साम्राज्य विघटित हुआ तो फिर कुछ समय के बाद किसी एक राज्य अथवा कोई बाह्य आक्रमणकारी समूह ने फिर से एक बार साम्राज्य निर्माण की पहल कर दी और फिर एक नया साम्राज्य अस्तित्व में आ गया। अर्थात इन बातों के प्रकाश में निम्नलिखित प्रश्न उठाए जा सकते हैं। नंबर एक, ब्रिटिशर्स का यह दावा कहाँ तक सही है कि उन्होंने भारत को राजनीतिक एकता प्रदान की? और दूसरा, मुगल साम्राज्य के विघटन के बाद जो बहुराज्य व्यवस्था कायम हुई थी, उसे पतन अथवा अंधकार का काल कहना कहाँ तक उचित है? खैर, अब हम आगे बढ़ते हैं, अर्थव्यवस्था में आते हैं। अगर प्राचीन काल से वैश्विक संसाधनों पर नज़र डालें तो हमें ज्ञात होता है कि एशिया विशाल आकार वाला एवं अपार संसाधनों वाला महाद्वीप था। फिर यह प्राचीन काल से बाह्य विश्व के लिए खुला हुआ था। एशिया में भी भारत एवं चीन एक बड़े आकार वाले तथा संसाधनों से परिपूर्ण देश थे। ईसा ईसा की आरंभिक शताब्दियों से ही एक बड़ा व्यापारिक नेटवर्क कायम हुआ था, जो यूरोप से लेकर पूर्व में चीन एवं दक्षिण पूर्व एशियाई क्षेत्र तक फैला हुआ था। इसके केंद्र में भारत था और तब तक अमेरिकी महाद्वीप प्रकाश में नहीं आया था। सबसे बढ़कर यूरोप को हमेशा एशियाई उत्पादों की ज़रूरत होती थी। इसमें अनेक वस्तुएँ शामिल थीं, जैसे कीमती पत्थर, औषधि आदि। परंतु सबसे प्रमुख मद जो थीं वो थे मसाले और रेशम। यह व्यापार समुद्री मार्ग एवं भूमि मार्ग दोनों से होता था। इस काल में रेशम मार्ग अर्थात सिल्क रूट अस्तित्व में आ गया था, जो आज भी चर्चा का विषय बना हुआ है। यह एक प्रकार की ग्लोबल इकोनॉमी का उदाहरण है। इसमें चीन और भारत की अर्थव्यवस्था निर्यात पर आर्थिक आधारित अर्थव्यवस्थाएँ थीं तथा विश्व के कुल उत्पादन में इन दोनों का बहुत बड़ा योगदान था। मध्यकाल में भी लगभग यही स्थिति बनी रही। ऐसा माना जाता है कि प्राचीन काल में गुप्त साम्राज्य के पतन के बाद उत्तरी भारत में निर्यात आधारित अर्थव्यवस्था को धक्का लगा था।
परंतु दक्षिण भारतीय राज्यों एवं साम्राज्यों के तटीय क्षेत्रों में निर्यात अर्थव्यवस्था तथा नगरीय अर्थव्यवस्था कायम रही थी। इस समय उत्तर भारत में तुर्की शासन की स्थापना के साथ नवीन तकनीकी जैसे चरखा, करघा, कागज़, भवन निर्माण आदि को प्रोत्साहन मिलने से शिल्प एवं उद्योगों तथा व्यापार, मानक मुद्रा मानक मुद्रा का प्रचलन, नगरीकरण आदि का विकास हुआ। आगे मुगल काल में इन प्रवृत्तियों का और भी विकास देखा गया। सबसे बढ़कर सत्रहवीं सदी में यूरोपीय कंपनियों की गतिविधियों के साथ एक ग्लोबल अर्थव्यवस्था कायम हुई। पश्चिम में अमेरिकी महाद्वीप से लेकर पूर्व में चीन एवं दक्षिण पूर्व एशिया तक एक व्यापक व्यापारिक नेटवर्क कायम हुआ। इस काल में यूरोपीय कंपनियों का एशियाई वस्तुओं के प्रति आकर्षण बना रहा। ये वस्तुएँ थीं मसाले एवं सूती वस्त्र। इसके अतिरिक्त नील, अफीम, रेशम आदि की मांग भी बनी रही थी। यह वह काल था जब बड़ी मात्रा में यूरोपीय कंपनियाँ अमेरिकी महाद्वीप से सोना एवं चांदी जैसी कीमती धातुएँ लाती थीं, परंतु यह कीमती धातु यूरोप में रुक नहीं पाती थी। यद्यपि यह एशिया महाद्वीप की ओर पलायन कर जाती थी। इस प्रकार व्यापार संतुलन पूरी तरह चीन और भारत के पक्ष में था। एक प्रमुख आर्थिक विशेषज्ञ ने 1820 में चीन एवं भारत की अर्थव्यवस्था का आकलन करते हुए यह दर्शाया है कि अगर वर्तमान जीडीपी के संदर्भ में देखा जाए तो विश्व की कुल जीडीपी का लगभग 55 प्रतिशत चीन और भारत के पास था। चीन के हिस्से में लगभग 31 परसेंट और भारत के हिस्से में 24 परसेंट, दोनों को मिला के 55 परसेंट। अर्थात उपर्युक्त इन तथ्यों को देखें तो निम्नलिखित बातें हम समझ सकते हैं। नंबर एक, ब्रिटिश का दावा यह कहाँ तक सही है कि उसने भारत का आधुनिकीकरण किया, क्योंकि ब्रिटिश शासन के अंतर्गत विश्व की कुल जीडीपी में भारत का अंशदान कम होकर लगभग तीन परसेंट हो गया। अर्थात ब्रिटिश ने भारतीय अर्थव्यवस्था का बहुत बड़े पैमाने पर अवमूल्यन किया, डिवैल्यूएशन किया, उन्होंने तो घटाई है अर्थव्यवस्था। और दूसरा, ब्रिटिश ने भारतीय अर्थव्यवस्था को किस रूप में नुकसान पहुँचाया कि एक तरफ़ स्वयं ब्रिटिश अर्थव्यवस्था औद्योगिक क्रांति की ओर बढ़ गई तो दूसरी ओर भारत में उद्योगों का विनाश हो गया। तो ये तो रही अर्थव्यवस्था की स्थिति। फिर हम लोग सामाजिक संरचना पर आते हैं। लंबवत एवं क्षैतिज विभाजन अर्थात वर्टिकल डिवीज़न एवं हॉरिजॉन्टल डिवीज़न किसी भी पूर्व आधुनिक समाज का स्वाभाविक लक्षण होता है। उसी प्रकार पुरुष महिला समानता की अवधारणा भी एक आधुनिक अवधारणा है। पूर्व आधुनिक समाज में महिलाओं की स्थिति निम्न थी।
उपर्युक्त कारक एक सार्वभौमिक लक्षण था जो सभी समाजों में देखा जा सकता था, परंतु भारतीय समाज का एक अनोखा लक्षण रहा था वर्ण एवं जाति में समाज का विभाजन। अन्य समाजों में यह विभाजन हमें नस्ल अर्थात रेस एवं नृजाति अर्थात ट्राइबल एंड नॉन ट्राइबल के रूप में देखने को मिलता है। उसी प्रकार पुत्रियों की तुलना में पुत्र का महत्व अधिक होना लगभग सभी समाजों का लक्षण था और इसका कारण कहीं न कहीं युद्ध में पुत्र की भूमिका का अधिक महत्वपूर्ण होना था। फिर आगे चलकर यह आर्थिक कारण से भी जुड़ता गया। प्राचीन काल में सामाजिक विभाजन के क्रम में वर्ण जैसी अवधारणा उभर कर आई। वर्ण का शाब्दिक अर्थ होता है रंग, परंतु वैदिक काल में यह पेशे से जुड़ गया था। आरंभ में तीन वर्णों की परिकल्पना की गई थी, जैसे पुरोहित, राजन्य एवं शेष लोग। परंतु उत्तर वैदिक काल तक आकर चतुर्वर्ण अर्थात चार वर्णों वाली व्यवस्था कायम हुई। ये चार वर्ण थे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एवं शूद्र। आरंभ में वर्ण व्यवस्था में पर्याप्त सामाजिक गतिशीलता थी, सोशल मोबिलिटी जिसको कहते हैं, अर्थात पेशे के आधार पर वर्ण में परिवर्तन हो जाता था। वस्तुतः छठी सदी ईसा पूर्व में अथवा बुद्ध काल में आकर वर्ण विभाजन कठोर होने लगा। इस काल में ब्राह्मणों ने सूत्र साहित्य लिखकर वर्ण विभाजन को कठोर बना दिया। अब इस विभाजन को जन्म के साथ जोड़ दिया गया, अर्थात पिता का वर्ण पूर्ण पुत्र को मिलने लगा। यहीं से जाति के विकास की आधारशिला भी निर्मित हुई। वर्ण के जन्म से जुड़े होने के कारण धीरे धीरे वर्ण व्यवस्था का उल्लंघन होने लगा और इसके साथ वर्ण संकर जाति की अवधारणा विकसित होने लगी। यह वर्ण संकर जातियां जाति व्यवस्था में समाहित होने लगी। इस प्रकार जातियों की संख्या बढ़ती रही। अब वर्ण महज एक आदर्श परिकल्पना रह गई, वहीं जाति एक वास्तविकता बन गई। परंतु जाति व्यवस्था का अध्ययन करते हुए निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। भारत में जाति व्यवस्था की अवधारणा एक सार्वभौमिक अवधारणा रही है, चाहे वह विदेशी तत्व हो या जनजातीय तत्व, जो भी भारतीय सामाजिक जीवन के हिस्से बने वे अंततः जाति व्यवस्था में समाहित हुए और जाति संरचना में उन्हें कोई न कोई दर्जा प्राप्त हुआ। इसके अतिरिक्त एक तत्व यह भी है कि जाति की संकल्पना कोई स्थिर संकल्पना नहीं रही है। बदलते हुए समय के साथ जाति संरचना में जातियों का स्तर और दर्जा बदलता रहा। कई जातियां समय के साथ जाति दर्जे में ऊपर आ गईं तो कई अन्य का दर्जा नीचे गिर गया। इसके साथ साथ एक और भी तत्व याद रखने की ज़रूरत है, वह यह कि जाति व्यवस्था को समय समय पर चुनौती मिलती रही थी तथा अलग अलग समय में पृथक पृथक सुधारक भी खड़े हुए। उदाहरण के लिए प्राचीन काल में बुद्ध और महावीर जैसे सुधारक हुए तो मध्यकाल में नानक और कबीर जैसे।
महिलाओं की स्थिति का संबंध वर्ण एवं जाति व्यवस्था के साथ गहरे रूप में जुड़ा रहा है। वैदिक काल में कुल मिलाकर महिलाओं की स्थिति अच्छी थी, परंतु जैसे जैसे वर्ण व्यवस्था की जटिलता बढ़ती गई, महिलाओं का सामाजिक दर्जा भी नीचे आता गया। इसका एक बड़ा कारण था वर्ण एवं जाति व्यवस्था की शुद्धता को बनाए रखना। वर्ण एवं जाति व्यवस्था का सुचारू रूप से संचालन हो, इसलिए महिलाओं को पुरुषों के अधीन करना आवश्यक था। इसलिए वैदिक काल के पश्चात महिलाओं की सामाजिक दशा निरंतर रूप में गिरती रही थी। भारत में मुस्लिम शासन की स्थापना के बाद भी जाति व्यवस्था न सिर्फ़ पहले की तरह कायम रही, बल्कि मज़बूत बनती रही। इस काल में एक बड़ी विचित्र स्थिति यह देखी गई कि इस्लाम, जो कि मिल्लत अथवा बंधुता की अवधारणा पर आधारित था, जिसका नारा रहा था कि एक ग्रंथ, एक धर्म तथा एक जाति। इसलिए उम्मीद की गई थी कि इस्लाम के आगमन के पश्चात अगर भारत में जाति व्यवस्था समाप्त नहीं होगी तो कम से कम कमज़ोर अवश्य हो जाएगी। परंतु ऐसा हुआ नहीं, बल्कि एक विपरीत स्थिति यह देखी गई कि मुस्लिम समाज में भी कृत्रिम रूप से एक प्रकार की जाति विभाजन विकसित हो गया। जाति व्यवस्था जैसा कारक दक्षिण एशिया के इस्लाम को पश्चिम एशिया एवं मध्य एशिया के इस्लाम से पृथक कर देता है। भारत में ब्रिटिश शासन की स्थापना के बाद जाति व्यवस्था एवं महिलाओं की स्थिति पर इसका प्रभाव देखा गया। जब 19वीं शताब्दी में भारतीय सुधारकों के एक वर्ग ने महिलाओं की सामाजिक दशा को ऊँचा उठाने और जाति विभाजन की बुराइयों को समाप्त करने के लिए सुधार आंदोलन चलाया, परंतु यह भी गौर करने वाली चीज़ है कि ब्रिटिश शासन ने जाति आधारित जनगणना को जन्म देकर एक तरह से जाति विभाजन को और मज़बूत बना दिया। अब हम चलते हैं सांस्कृतिक संरचना की ओर। जैसा कि हमने देखा कि भारत एक महाद्वीपीय आकार वाला देश रहा था तथा यहाँ भौगोलिक एवं जलवायु संबंधी विविधता रही। इसने स्वाभाविक रूप से सांस्कृतिक विविधता की पृष्ठभूमि निर्मित की, क्योंकि लोगों के खान पान रहन सहन एवं जीवन पद्धति में विविधता देखी गई। परंतु कुछ भौगोलिक एवं जलवायु संबंधी बाधाओं के बावजूद विभिन्न क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के बीच वैचारिक एवं सांस्कृतिक आदान प्रदान होता रहा था। इसलिए भारत में संस्कृति की एक विशिष्ट रूपरेखा विकसित हुई, जिसे लोकप्रिय रूप में विविधता में एकता का नाम दिया जाता है। <clears throat> संपूर्ण प्राचीन काल एवं मध्यकाल के भारतीय इतिहास में विविधता में एकता की यह प्रक्रिया चलती रही।
हम देखते हैं कि वैदिक काल में धर्म का एक रूप खड़ा हुआ, जिसका स्वरूप बहुदेववादी था, परंतु मूर्ति पूजा का प्रचलन नहीं था, जबकि इसके पहले हड़प्पाई लोग मूर्ति पूजक रहे थे। वैदिक काल में यज्ञ एवं कर्मकांड की प्रधानता हुई, परंतु वैदिक काल के आखिर में, अर्थात उत्तर वैदिक काल में, कर्मकांड के विरुद्ध प्रतिक्रिया उपनिषद के चिंतन के रूप में फूटी। इसमें स्पष्ट रूप में एक ईश्वरवाद का तत्व था। आगे वैदिक धर्म के समानांतर बौद्ध एवं जैन पंथ का विकास हुआ, परंतु ये सभी धार्मिक पंथ आर्य समूह से ही जुड़े रहे थे। इनमें बौद्ध धर्म को कहीं अधिक लोकप्रियता मिली थी और यह भारत तथा भारतीय उपमहाद्वीप से बाहर भी फैल गया था। दूसरी तरफ गैर आर्य तत्वों में भी भक्ति एवं मूर्ति पूजा का प्रचलन था। ईसा की आरंभिक शताब्दियों में गैर आर्य एवं आर्य तत्वों के बीच धर्म के क्षेत्र में सामंजस्य देखने को मिलता है। इसके परिणाम स्वरूप धर्म में भक्ति एवं मूर्ति पूजा का प्रभाव बढ़ने लगा तथा गुप्त काल तक आकर मंदिर एवं मूर्ति पूजा प्रमुख हो गई। आगे पूर्व मध्यकाल तक आर्य एवं गैर आर्य पंथों के बीच मिश्रण से धर्म का जो स्वरूप निखर कर आया, उसे ही आगे चलकर हिंदू धर्म के नाम से जाना गया। इस काल में धर्म के क्षेत्र में उत्तर एवं दक्षिण भारत के बीच में सामंजस्य होता रहा। उत्तर से भक्ति दक्षिण की ओर गई, फिर दक्षिण में इसमें भावनात्मक तत्व प्रबल होता गया, फिर दक्षिण से भक्ति उत्तर आई। तब तक उत्तर में इस्लाम का आगमन हो चुका था। इस्लाम और भक्ति के बीच जो आदान प्रदान हुआ, उसके परिणाम स्वरूप उत्तर भारत में भक्ति का एक नया रूप विकसित हुआ, जिसके जिसे निर्गुण भक्ति के नाम से जाना गया। फिर निर्गुण भक्ति एवं सूफी पंथ ने मिलकर उत्तर भारत में उस समन्वित संस्कृति की नींव डाली, जिसे गंगा जमुनी संस्कृति के नाम से जाना गया। समन्वय संस्कृति का यह तत्व कला, साहित्य, भाषा सभी क्षेत्रों में देखा गया। कला के क्षेत्र में भारत में प्रचलित शैलियां जैसे नागर, बेसर एवं द्रविड़ शैलियां थीं, जबकि भारत में तुर्कों ने एक नई शैली का प्रचलन किया तो फिर स्थापत्य के क्षेत्र में इंडो इस्लामिक शैली का विकास हुआ। उसी प्रकार चित्रकला, संगीत कला आदि क्षेत्र में भारतीय शैली और ईरानी शैली के बीच सामंजस्य देखा गया। अतः आधुनिक भारत के इतिहास के अध्ययन से पहले भारतीय संस्कृति के निम्नलिखित पहलुओं को समझना और जानना आवश्यक है।
निम्नलिखित तत्वों को विशेष रूप से गौर करने की ज़रूरत है। क्या? पहला, पश्चिमी यूरोप, जिसमें इंग्लैंड भी शामिल था, उसकी तुलना में न केवल भारत का भौगोलिक आकार काफ़ी बड़ा था, अपितु भारत में सांस्कृतिक विविधता भी कहीं अधिक थी। इसलिए पश्चिमी यूरोप में विकसित राष्ट्रवाद का मॉडल भारतीय परिस्थितियों में पूरी तरह फिट नहीं बैठ रहा था। दूसरे, पश्चिम में राज्य और धर्म के बीच संबंध एवं भारत में राज्य और धर्म के बीच के संबंध एक दूसरे से बहुत अलग थे। जहां यूरोप में धर्म लोगों के उत्पीड़न का साधन बना, वहीं भारत में प्राचीन काल से ही धार्मिक सद्भाव की नीति का अनुपालन किया गया था। एक ही शासक एक साथ कई धार्मिक पंथों को संरक्षण देता था। इसलिए यूरोप में विकसित धर्मनिरपेक्षता की नीति भारतीय परिस्थितियों में फिट नहीं बैठती थी। आधुनिक काल वैश्विक स्तर पर कुस्तुनतुनिया के पतन अर्थात Constantinople, the fall of Constantinople तथा नई दुनिया की खोज के साथ आधुनिक युग का आरंभ माना जाता है। यह वह काल है जब स्पेन ने दक्षिण अफ्रीका का औपनिवेशीकरण किया तथा पुर्तगाल ने दक्षिण एशिया एवं दक्षिण पूर्व एशिया में अपने व्यापार का विस्तार किया। यह वह काल था जब अपनी बेहतर नौ परिवहन तकनीक एवं युद्ध तकनीकी के आधार पर यूरोपीय व्यापारी मुस्लिम व्यापारियों को पीछे हटाते हुए व्यापार पर कब्जा करने लगे। अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, अरब सागर, फारस की खाड़ी एवं लाल सागर पर यूरोपीय व्यापारियों का नियंत्रण हो गया। व्यापारिक कंपनियों का गठन। यूरोपीय देशों के द्वारा विभिन्न क्षेत्रों में व्यापार करने के लिए व्यापारिक कंपनियों का गठन किया गया। कुछ कंपनियों का गठन सीधे तौर पर सरकार के नियंत्रण अर्थात सरकार के द्वारा किया गया, जैसे पुर्तगीज, स्पेनिश कंपनी आदि। परंतु फिर आगे कुछ व्यापारियों ने मिलकर ज्वाइंट स्टॉक कंपनी अर्थात जैसे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जैसी कंपनी का गठन किया जो कि सरकार के नियंत्रण में नहीं थी, या डच कंपनी। तो सबसे पहले हम समझते हैं ज्वाइंट स्टॉक कंपनी क्या थी। ये कंपनी सरकार के द्वारा नहीं बल्कि व्यापारियों के द्वारा गठित की जाती थी। इसके अतिरिक्त यह बाजार में शेयर जारी कर अतिरिक्त रकम जुटाती थी। शेयर धारकों को मुनाफे का अंश मिलता था। इसके दो फायदे थे। पहला, कंपनी अधिक से अधिक संसाधन जुटा पाती थी। दूसरा, यदि कुछ व्यापारी कंपनी को छोड़कर चले जाते तो भी कंपनी नहीं टूटती। इस प्रकार ऐसी कंपनियों का स्वरूप स्थायी हो गया था।
ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापारिक एकाधिकार अगर देखा जाए तो किसके द्वारा दिया गया और इसका उद्देश्य क्या था, अगर हम इसको समझें तो हम पाते हैं कि पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में 80 अंग्रेजों ने मिलकर ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की। 1600 ईस्वी में ब्रिटिश साम्राज्ञी एलिजाबेथ ने इसे 15 वर्षों के लिए पूर्वी देशों के साथ व्यापार का एकाधिकार दिया। फिर आगे जेम्स प्रथम ने एकाधिकार की अवधि को अनिश्चित काल के लिए बढ़ा दिया। गौरतलब है कि एकाधिकार देने के पीछे उद्देश्य यह था कि संबंधित देश का दूसरा व्यापारी उस क्षेत्र में व्यापार न करे, ताकि अपने ही देश के व्यापारियों के बीच प्रतिस्पर्धा न हो और उस कंपनी को अधिकतम लाभ मिल सके। चूँकि वह कंपनी उस लाभ को अपने देश में लाएगी, इससे सरकार को फायदा होना निश्चित था। तो खैर आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं कि 18वीं सदी का पूर्वार्ध क्या था। 18वीं सदी का पूर्वार्ध का मतलब first half of the eighteenth century, ये कैसा था। तो 18वीं सदी का भारत, आधुनिक भारत के इतिहास का आरंभ 18वीं सदी के इतिहास से होता है। 18वीं सदी के इतिहास को एक पृथक खंड में रखकर देखा जाना चाहिए। सुविधा की दृष्टि से इसको पूर्वार्ध और उत्तरार्ध में बांट सकते हैं। तो 18वीं सदी के पूर्वार्ध में भारत की राजनीतिक दशा कैसी थी, अगर हम इसे देखें तो इसमें दो घटनाएँ हुई। पहली है the fall of Mughal empire, अर्थात मुगल साम्राज्य का विघटन हुआ, और दूसरी है क्षेत्रीय राज्य जो थे उनकी स्थापना हुई। तो देखते हैं कि मुगल साम्राज्य का विघटन ये कितनी बड़ी घटना थी और क्या थी, कैसे मुगल साम्राज्य विघटित हो गया। जैसा कि हमने देखा कि भारतीय इतिहास में मुगल साम्राज्य उन गिने चुने साम्राज्यों में था जो कि उत्तर पश्चिम में काबुल कांधार से लेकर और पूर्व में बंगाल और दक्षिण में कृष्णा नदी के भूभाग तक अपना नियंत्रण रखता था। किंतु औरंगजेब के, अगर देखा जाए, ये साम्राज्य अकबर से लेकर औरंगजेब तक विस्तारित होता रहा। औरंगजेब के काल में इस साम्राज्य की शक्ति एवं प्रतिष्ठा लगभग खत्म हुई, या कह सकते हो कि उसकी प्रतिष्ठा को गहरा धक्का लगा, और औरंगजेब की मृत्यु के बाद तो ये विघटित होने लगा। इस साम्राज्य के विघटन के लिए क्या कारक जिम्मेदार थे, अगर हम इस पर गौर करें तो पाते हैं कि कई आंतरिक एवं बाह्य कारक जिम्मेदार थे। आरंभ में इतिहासकारों ने इसके पतन की व्याख्या अयोग्य उत्तराधिकारियों और अनुत्तरदायी अमीर वर्ग, यानी जिनकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, ऐसे अमीर वर्ग आदि के परिप्रेक्ष्य में करने का प्रयास किया था। आगे चलकर इसके विघटन का प्रमुख कारण इसकी संस्थागत कमजोरियों को माना गया। फिर 18वीं सदी में हुए बाह्य आक्रमणों को भी मुगल साम्राज्य के विघटन का प्रमुख कारण माना जाने लगा, परंतु बाह्य आक्रमणों को इसके पतन का कारण मानने के बजाय उसका परिणाम माना जाना अधिक उचित है।
सो तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं कि जो बाद के, औरंगज़ेब के बाद के मुग़ल शासक थे, वो कौन-कौन थे, महत्वपूर्ण मुग़ल शासक। तो देखिए, औरंगज़ेब के मृत्यु के जस्ट बाद में मुअज्जम बना था। मुअज्जम ये औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद 1707 में जो उसके पुत्रों के बीच में जो झगड़े हुए, जो युद्ध हुए, जाजऊ का नामक स्थान पर युद्ध हुआ और उसमें जो मुअज्जम था वो बहादुर शाह प्रथम के नाम से गद्दी के, दिल्ली के तख्त पर या दिल्ली की गद्दी पर बैठ गया। मुअज्जम की खास बात यह थी कि इसने मराठों और राजपूतों के प्रति मैत्रीपूर्ण नीति और सिखों के साथ पुरस्कार एवं दंड की नीति अपनाई। इसने दसवें गुरु गोविंद सिंह को उच्च मनसब दिया था और 1712 में सिख नेता बंदा बहादुर के विरुद्ध एक सैन्य अभियान के दौरान इसकी मृत्यु हो गई थी और इसे शाह ए बेखबर के नाम से भी जाना जाता था। इसके बाद जहांदर शाह आया। ये 1712 में बहादुर शाह की मृत्यु के बाद मुगल बादशाह बना। जहांदर शाह ने हिंदू और मराठों से मैत्रीपूर्ण संबंध बनाए रखा। इसने आमेर के राजा जयसिंह को मिर्जा तथा मारवाड़ के राजा अजीत सिंह को महाराजा की उपाधि प्रदान की थी तथा मराठों से संबंध बनाए रखने के लिए समकालिक शाहू जी को कुछ शर्तों पर दक्कन के चौथ एवं सरदेशमुखी वसूलने का अधिकार दिया और जहांदर शाह के समय पर ही जजिया कर पर रोक लगा दी गई थी। जहांदर शाह ने राजस्व वसूली का कार्य ठेके पर देने की नई व्यवस्था अर्थात इजारा प्रथा, जो इजारा व्यवस्था है, उसको फिर से प्रोत्साहित किया था और जहांदर शाह को लंपट मूर्ख के नाम से जाना जाता था। फिर आता है फर्रुख सियर। फर्रुख सियर 1713 में आया और 1719 तक ये रहा है। जहांदर शाह के बाद में सैयद बंधुओं अर्थात अब्दुल्ला खां तथा हुसैन खां, एक बात और बता दें, जहांदर शाह केवल लगभग एक वर्ष ही इसने रहा है, यानी 1712 में बना और 1713 में इसकी जो है इसको हटा दिया गया। तो जहांदर शाह के बाद में कौन बना? फर्रुख सियर। तो 1713 में बना, 1719 तक। जहांदर शाह के बाद सैयद बंधु जो थे अब्दुल्ला खां और हुसैन खां, उनके सहयोग से फर्रुख सियर जो है वो 1713 में शासक बना। 1717 में फर्रुख सियर ने एक फरमान जारी किया था जिसके जरिए से अंग्रेजों को व्यापारिक छूट मिली थी। इसे कंपनी का मैग्ना कार्टा कहा जाता था। फर्रुख सियर के कार्यकाल में ही सिख नेता बंदा बहादुर को मृत्युदंड दिया गया था। सैयद बंधुओं के बढ़ते हस्तक्षेप से भयभीत होकर फर्रुख सियर इनके खिलाफ षड्यंत्र करने लगा, लेकिन समय से पहले ही इन षड्यंत्रों की जानकारी सैयद बंधुओं को लग गई और उन्होंने मराठा पेशवा बालाजी विश्वनाथ और मारवाड़ के राजा अजीत सिंह के सहयोग से जून 1719 ईस्वी में फर्रुख सियर को सिंहासन से अपदस्थ करके हत्या कर दी, करवा दी। और फर्रुख सियर ने जजिया तथा तीर्थ यात्रा कर हटा दिया था पूरी तरीके से और धार्मिक सहिष्णुता की नीति अपनाई थी। और फर्रुख सियर को का उपनाम जो था वो घृणित कायर, इस उपनाम से उसको जाना जाता था। फर्रुख सियर की हत्या के बाद सैयद बंधुओं ने रफ़ीउद दर्जात को 1719 में गद्दी पर बिठाया, जिसकी जल्दी ही बीमारी के कारण मृत्यु हो गई। रफ़ीउद्दरजात के बाद रफ़ीउद्दौला बना। रफ़ीउद्दौला जो है उसको सैयद बंधुओं ने बनाया 1719 में, और वो अफीम का आदि था, इसकी भी जल्दी ही मृत्यु हो गई। उसके बाद 1719 में ही पेचिस, सॉरी 1719 में ही ये रफ़ीउद्दौला जो है पेचिस से मरा था, इसको पेचिस हो गई थी। मोहम्मद शाह, ये 1719 में, रोशन अख्तर इसका मूल नाम था, ये बाद में बना है सैयद बंधुओं के सहयोग से ही सितंबर 1719 में, और ये मोहम्मद शाह के नाम से मुगल सिंहासन पर बैठा। इसके शासनकाल में हैदराबाद अर्थात चिन किलिच खान और बंगाल जो कि मुर्शिद कुली खान के द्वारा, और अवध जो कि शहादत खान के द्वारा, भरतपुर तथा मथुरा इनमें चूड़ामन तथा बदन सिंह के द्वारा, गंगा के पूर्वी तटीय भाग में रुहेलों के नेतृत्व में और फर्रुखाबाद में बंगस नवाबों, इन सभी ने अपनी स्वतंत्र सत्ता की स्थापना की। एक बार फिर से बता दूं, हैदराबाद स्वतंत्र हो गया इसी के काल में, लगभग स्वतंत्र था। बंगाल, अवध, भरतपुर, मथुरा और गंगा के पूर्वी तटीय भागों में रुहेलखंड और फर्रुखाबाद, इन सभी जगहों पर स्वतंत्र सत्ताएं स्थापित हो गईं। ठीक है, अर्थात मुर्शिद कुली खान, सॉरी मोहम्मद शाह जो था वो एक तरीके से फॉल ऑफ मुगल एम्पायर के लिए विशेष रूप से जिम्मेदार था। मोहम्मद शाह के शासनकाल में ही सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह आया, उसने दिल्ली पर आक्रमण किया और 1748 में अहमद शाह अब्दाली ने पंजाब पर पहला आक्रमण किया। मोहम्मद शाह को रंगीला के नाम से, उपनाम से जाना जाता था। अगर एक बार मुगल दरबार में जो विभिन्न गुट थे उनकी अगर बात करें तो वो गुट कौन-कौन से थे, तो एक सैयद बंधुओं का गुट था, एक तुरानी गुट था और एक ईरानी और एक अफगानी। सैयद बंधुओं के गुट में अगर हम देखें तो अब्दुल्ला खान था, हुसैन अली था, और ये भारतीय इतिहास में किंग मेकर के रूप में जाने जाते हैं। इन्होंने चार लोगों को राजा बनाया, एक फर्रुख सियर, एक रफ़ीउद्दरजात, रफ़ीउद्दौला और मोहम्मद शाह। और सैयद बंधुओं का जो विरोधी गुट था, उस विरोधी गुट को आ, उसमें देखें तो तुरानी थे। ये तुरानी में बहुत इंपॉर्टेंट था चिन किलिच खान, जो कि निज़ाम उल मुल्क के नाम से हैदराबाद का निज़ाम बना, और अमीन खां, ये भी एक तुरानी था, और इन्हीं के प्रयासों से मोहम्मद शाह रंगीला के समय में इन दोनों भाइयों की हत्या कर दी गई थी, सैयद बंधुओं की हत्या कर दी गई थी। और सैयद बंधुओं के पतन के बाद में मुगल दरबार में यही तुरानी गुट काफ़ी प्रभावशाली थे। एक गुट था ईरानी। ईरानी गुट जो था वो शिया मुसलमान थे। इस गुट में जुल्फ़िकार खान था, सादत खान था, अमीर खां और इसहाक खां। और एक गुट था अफगानी। इस गुट में अली मोहम्मद खान एवं मोहम्मद बंगस ये प्रमुख थे।
अठारहवीं सदी में मुगल बादशाह, मुगल साम्राज्य को दो बड़े आक्रमणों का भी सामना करना पड़ा। पहला आक्रमण था नादिर शाह वाला, जो कि सत्रह में ईरानी आक्रमण हुआ, और दूसरा था अहमद शाह अब्दाली वाला, जो कि कई बार उसने आक्रमण किया है। अफगानों का बराबर अहमद शाह अब्दाली के अंतर्गत अफगानों का बराबर आक्रमण होता रहा। इन बाहरी आक्रमणों को उत्तर पश्चिम में मुगलों की सुरक्षा पंक्ति के संदर्भ में समझने की ज़रूरत है। वस्तुतः उत्तर पश्चिम में मुगलों की वैज्ञानिक सुरक्षा पद्धति थी, सॉरी, पंक्ति थी। काबुल, गजनी, कांधार, ये पहली सुरक्षा पंक्ति थी। संपूर्ण भारतीय इतिहास में कुल तीन राजवंशों का नियंत्रण ही इस वैज्ञानिक सुरक्षा पंक्ति पर रहा था। ये राजवंश थे मौर्य, कुषाण एवं मुगल। लेकिन जब शाहजहां के काल में कांधार के क्षेत्र पर सफावी राजवंश ने कब्जा कर लिया था तो उत्तर पश्चिम में मुगलों की यह सुरक्षा पंक्ति टूट गई। इसका फायदा आगे नादिर शाह को मिला, जो सत्रह में सिंधु नदी को पार करके दिल्ली की ओर बढ़ाया। मुगलों के साथ उसकी निर्णायक लड़ाई चौदह, चौबीस फरवरी सत्रह को करनाल में हुई, जिसमें नादिर शाह जीत गया और नादिर शाह दिल्ली से बहुत सारा धन वापस, धन लेकर वापस हो गया। भारत से लौटते हुए उसने सिंधु के समस्त पश्चिमी भूभाग पर कब्जा कर लिया। इस कारण उत्तर पश्चिम की सुरक्षा पंक्ति और भी कमज़ोर हो गई, क्योंकि अब सिंधु नदी पर आधारित सुरक्षा पंक्ति भी टूट चुकी थी। फिर सत्रह में अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली भारत पर आक्रमण कर पंजाब पर भी नियंत्रण स्थापित करने में सफल रहा। एक बार पंजाब पर कब्जा हो जाने के बाद किसी भी आक्रमणकारी सेना के लिए हरियाणा का खुला मैदान पार करना और दिल्ली तक पहुँच जाना बहुत आसान हो गया। इसलिए अधिकांश आक्रमणकारी शक्ति पंजाब पर आधिपत्य के बाद दिल्ली में प्रवेश करने का प्रयास करती थी। इसी कारण अफगानों का 1748 ईस्वी के बाद दिल्ली पर नियंत्रण आक्रमण होता रहा। दिल्ली पर निरंतर आक्रमण होता रहा। अतः इस दौरान भले ही मुगल शासक नाममात्र के शासक के रूप में स्थापित रहे, परंतु दिल्ली पर अब्दाली का वर्चस्व बना रहा। इस प्रकार स्पष्ट है कि पंजाब और दिल्ली के बीच स्थित हरियाणा का यह खुला क्षेत्र सामरिक दृष्टि से अत्यधिक महत्वपूर्ण था। हरियाणा के इस मैदान से दिल्ली की ओर आने के क्रम में एक प्रमुख स्थल था पानीपत का मैदान। अतः जब आक्रमणकारी सेना दिल्ली में प्रवेश करने का प्रयास करती थी, तब दिल्ली स्थित शक्ति उसे पानीपत में रोकने का प्रयास करती थी। इसलिए मध्यकाल के कुछ प्रमुख भूप्रकंपी युद्ध पानीपत में घटित हुए। इस स्थल पर कुल तीन प्रमुख युद्ध घटित हुए, जिनमें पहला युद्ध 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, दूसरा 1556 में अकबर और हेमू के बीच और तीसरा 1761 में मराठों एवं अहमद शाह अब्दाली के बीच हुआ।
इनमें पानीपत का तीसरा युद्ध अठारहवीं सदी के भारतीय इतिहास की एक महत्वपूर्ण घटना है। इस युद्ध का एक दिलचस्प तथ्य यह है कि यह दिल्ली से कुछ ही मील दूर घटित हुआ, परंतु इसमें मुगल साम्राज्य की कोई भूमिका नहीं थी। दोनों शक्तियाँ बाहर से आकर लड़ रही थीं। एक शक्ति अहमद शाह अब्दाली के अंतर्गत अफ़गानिस्तान से आई थी तो दूसरी दूसरी शक्ति मराठे थे, जिनका आक्रमण दक्षिण भारत से हुआ था। इसमें सदा शिवराव के नेतृत्व वाली मराठा सेना को अब्दाली ने बुरी तरह पराजित कर दिया। उससे भी दिलचस्प तथ्य यह है कि पानीपत के तीसरे युद्ध ने यह सिद्ध नहीं कर पाया या किया कि भारत पर कौन शासन करने जा रहा है, बल्कि इसने यह सिद्ध कर दिया कि भारत पर कौन शासन नहीं करने जा रहा है। तो थोड़ा डिटेल में हम लोग नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली के आक्रमणों की अगर बात करें तो नादिर शाह जो था वो फारस का शासक था। इसको ईरान का नेपोलियन के नाम से जाना जाता है और आ, ये मोहम्मद शाह के शासनकाल में अठारह सौ अड़तीस उनतालीस के बीच में इसने भारत पर आक्रमण किया। फरवरी सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह और मोहम्मद मुगल सेना के बीच में करनाल में भीषण युद्ध हुआ, जिसमें मुगलों की हार हुई और मोहम्मद शाह को बंदी बना लिया गया। नादिर शाह दिल्ली में पचास दिन तक रहा और लगातार लूटपाट करता रहा। वो प्रसिद्ध मुगल राज सिंहासन तख्त ताउस को भी ले गया और मुगल ताज में लगे विश्व के सर्वाधिक कीमती हीरे कोहिनूर को भी वापसी के समय ले गया था। इसके बाद अहमद शाह अब्दाली जो है उसको दुर्रे दुरानी अर्थात युग का मोती उसके नाम से भी जाना जाता है। ये मोहम्मद शाह के कार्यकाल में ही ये भी भारत पर इसने भी आक्रमण किया सबसे पहले और अपने कुल सात आक्रमण इसने किए हैं टोटल। उन सात आक्रमणों में इसने बादशाह अहमद शाह के कार्यकाल में सबसे ज़्यादा आक्रमण किए। सत्रह सौ इकसठ में अहमद शाह अब्दाली एवं मराठों के बीच पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा गया। अब्दाली ने सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में भारत पर अंतिम आक्रमण किया और भारत से वापस जाने से पहले अहमद शाह अब्दाली ने अपने द्वारा जीते भारतीय प्रदेशों की सूबेदारी रुहेला सरदार नजीबुद्दौला के सौंप दी, को सौंप दी गई, सौंप दी थी, जो कि मुगल साम्राज्य का मीर बख्शी था। तो ये बात थी नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली की। वापस लौटते हैं। अठारहवीं सदी के मध्य तक मुगल साम्राज्य अपनी पुरानी शक्ति और संप्रभुता की प्रतिच्छाया बनकर रह गया था। वहीं दूसरी तरफ़ अनेक क्षेत्रीय राज्य स्थापित हुए और फिर एक बार बहुराज्य व्यवस्था कायम हो गई। आ, इन राज्यों को अगर हम देखें तो कुछ समूहों में बांटकर देखा जा सकता है। जैसे पहला है उत्तराधिकारी राज्य। उत्तराधिकारी राज्यों का अभिप्राय है कि मुगल साम्राज्य के उत्तराधिकारी। इन राज्यों का उद्भव मुगल साम्राज्य का प्रत्यक्ष नियंत्रण कम होने वाले क्षेत्रों में हुआ था और पुराने मुगल अधिकारियों ने ही इन्हें स्थापित किया था। इन्होंने मुगल साम्राज्य की कमजोरियों से लाभ उठाकर स्वतंत्र राज्यों की स्थापना कर ली थी। ये राज्य थे बंगाल, अवध और हैदराबाद।
बंगाल में अगर हम देखें तो बंगाल के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक मुर्शिद कुली खान था। वह लगभग 1727 में बंगाल का स्वतंत्र शासक बन बैठा। यद्यपि उसने औपचारिक रूप से मुगलों से कभी भी संबंध विच्छेद नहीं किए थे। आरंभ में प्रत्येक सूबे में मुगलों की केंद्रीय सत्ता के द्वारा सूबेदार और प्रांतीय दीवान जैसे दो पृथक पदों का सृजन किया जाता था और यह अपेक्षा की जाती थी कि ये दोनों पदाधिकारी एक दूसरे से स्वतंत्र रहें तथा एक दूसरे पर संतुलन बनाकर रखें। परंतु मुर्शिद कुली खान जो पहले दीवान के रूप में नियुक्त हुआ, उसने सूबेदार का पद भी अपने में समाहित कर लिया, इसलिए उसे नवाब कहा गया। आगे उसका उत्तराधिकारी, उसका दामाद शुजाउद्दीन और फिर शुजाउद्दीन का उत्तराधिकारी उसका पुत्र सरफराज खान बना। 1740 ईस्वी में गिरिया के युद्ध में सरफराज खान की हत्या कर दी गई और उसका सेनापति और बिहार का नायब सूबेदार अली वर्दी खान बंगाल के नवाब के पद पर स्थापित हो गया। आ, ये जो अली वर्दी था ये इसी ने सरफराज की हत्या की थी। उसने 1740 से 1756 तक शासन किया और एक शक्तिशाली सरकार तथा चुस्त प्रशासन की स्थापना की। यद्यपि वो मराठों के आक्रमण से परेशान था, अतः उसने सत्रह सौ इक्यावन ईस्वी में उड़ीसा प्रांत का एक बड़ा भाग और वार्षिक चौथ के रूप में एक निश्चित धनराशि देकर मराठों से संधि कर ली। अली वर्दी खान बंगाल का प्रथम नवाब था जिसने मुगल साम्राज्य से औपचारिक रूप से संबंध तोड़ लिए एवं उसे राजस्व देना बंद कर दिया। अगर हम इसको थोड़ा डिटेल में देखें तो मुगल बादशाह फर्रुख सियर, उसने मुर्शिद कुली खान को 1717 ईस्वी में बंगाल का सूबेदार नियुक्त किया था। उसने ढाका के स्थान पर मुर्शिदाबाद को बंगाल की राजधानी बनाया। किसने? मुर्शिद कुली खान ने। मुर्शिद कुली खान ने राज्य की प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार करते हुए राज्य की वित्तीय व्यवस्था का नए सिरे से प्रबंध किया। उसने अपने नए भूभाग, भू राजस्व बंदोबस्त के जरिए जागीर भूमि के एक बड़े हिस्से को खालसा भूमि अर्थात प्रत्यक्ष रूप से बादशाह के नियंत्रण में रहने वाली भूमि में तब्दील कर दिया तथा ठेके पर भू राजस्व वसूली की नई प्रणाली यानी इजारेदारी व्यवस्था की शुरुआत की। मुर्शिद कुली खान ने गरीब किसानों को कृषि विकास तथा भू राजस्व देने में सक्षम बनाने हेतु तकावी ऋण प्रदान किया। अली वर्दी खान ने अंग्रेजों तथा फ्रांसीसियों को क्रमशः कलकत्ता और चंद्रनगर के किले बंदी की अनुमति नहीं दी। अली वर्दी खान ने यूरोपीय को, यूरोपियों को मधुमक्खियों की उपमा दी थी कि यदि उन्हें न छेड़ा जाए तो वे शहद देंगी, परंतु छेड़ा जाए तो काट काट कर मार डालेंगी। सत्रह सौ छप्पन में अली वर्दी खान की मृत्यु के बाद उसका दौहित्र अर्थात उसका नाती, पुत्री का पुत्र सिराजुद्दौला नवाब बना। तो ये कहानी थी बंगाल की।
अब हम आते हैं अवध में। अवध के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक सादत खां बुरहानुल मुल्क था। बुरहानुल मुल्क उसकी उपाधि थी, जो सैयद बंधुओं के खिलाफ षड्यंत्र में शामिल होने तथा मोहम्मद शाह का साथ देने के एवज में मिली थी। वह 1722 ईस्वी में व्यावहारिक रूप से स्वतंत्र हो गया था। उसने 1723 ईस्वी में अवध में नया राजस्व बंदोबस्त लागू करके किसानों पर उचित भू राजस्व का निर्धारण किया। उसने सत्रह ईस्वी तक अवध पर शासन किया। सत्रह में मुगल बादशाह मोहम्मद शाह ने नादिर शाह से लड़ने के लिए सादत खान को दिल्ली बुलाया था। सत्रह में ही सादत खान की मृत्यु के बाद, क्योंकि उसकी मृत्यु हो गई थी, तो उसकी मृत्यु के बाद उसका भतीजा तथा दामाद सफदर जंग ये अवध का नवाब बना। इसका असली नाम था अबुल मंसूर खां। आ, उसे 1748 ईस्वी में मोहम्मद बा, मुगल बादशाह मोहम्मद शाह ने वज़ीर का पद भी प्रदान किया था। इसीलिए अवध के नवाब वज़ीर कहलाने लगे। सफदर जंग का उत्तराधिकारी शुजाउद्दौला हुआ। बक्सर के युद्ध में वही मौजूद था। इसी शुजाउद्दौला जो था, इसी के साथ शाह आलम द्वितीय इसकी संधि हुई थी शुजाउद्दौला के साथ, और ये शाह आलम द्वितीय जो कि गौ अली गौहर था, इसी को शुजाउद्दौला ने शरण दी थी। अब चलते हैं हैदराबाद। हैदराबाद के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक निजामुल मुल्क था। उसका आरंभिक नाम था चिन किलिच खान, परंतु उसके स्वामी मोहम्मद शाह ने उसे निजामुल मुल्क आसफ जहाँ की उपाधि दी थी। 1722 ईस्वी और 1724 ईस्वी के बीच वह मुगल वजीर के पद पर नियुक्त रहा, परंतु मुगल शासक मोहम्मद शाह की नीति से निराश होकर उसने 1724 ईस्वी में हैदराबाद के स्वतंत्र राज्य की स्थापना कर ली। उसने केंद्रीय सरकार से अपनी स्वतंत्रता की खुलेआम घोषणा कभी नहीं की, मगर व्यवहार में उसने 1748 तक स्वतंत्र शासक के रूप में कार्य किया। हालाँकि मराठों के हाथों उसे पराजित होना पड़ा, फिर भी उसने अपनी मृत्यु तक हैदराबाद की शक्ति और प्रतिष्ठा को बनाए रखा। अगर हम इसके बारे में देखें चिन किलिच खान के बारे में, तो ये ईरानी गुट का था। मोहम्मद शाह ने हैदराबाद राज्य की स्वतंत्रता को मान्यता देते हुए चिन किलिच खान को आसफ जहाँ की उपाधि भी प्रदान की थी और उसने सैयद बंधुओं के पतन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। निजामुल मुल्क ने हिंदुओं के प्रति उदार नीति अपनाई। उसने एक हिंदू पूरन चंद को अपना दीवान नियुक्त किया था। निजामुल मुल्क ने दक्कन में जागीरदारी प्रथा को अपनाया तथा राजस्व व्यवस्था में निहित भ्रष्टाचार को समाप्त करने का प्रयास किया। 1748 में निजामुल मुल्क की मृत्यु के बाद हैदराबाद आंतरिक संघर्ष तथा कर्नाटक के प्रश्न पर अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों की कूटनीति का शिकार बना। अब हम आते हैं विद्रोही राज्य।
मुगल साम्राज्य की परिधि में ही इन राज्यों का उद्भव हुआ था तथा ये राज्य मुगल साम्राज्य के विरुद्ध विद्रोह कर अस्तित्व में आए थे। ये राज्य थे नंबर एक मराठा। मुगल और दक्कनी राज्यों से संघर्ष कर मराठों ने शिवाजी के अंतर्गत एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी। इस राज्य ने पतनोन्मुख मुगल साम्राज्य को सबसे प्रमुख चुनौती दी थी, परंतु शिवाजी की मृत्यु के बाद औरंगज़ेब ने दक्षिण अभियान कर दक्षिण के मराठा राज्यों को जीत लिया। आगे औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद छत्रपति शाहू जी के अंतर्गत मराठा शक्ति एक बार फिर पुनर्जीवित हुई तथा पेशवाओं के अधीन मराठा राज्य ने एक बार साम्राज्य का रूप ले लिया। फिर एक समय ऐसा भी आया जब यह लगने लगा कि मराठा साम्राज्य मुगल साम्राज्य को भी विस्थापित कर देगा, परंतु ऐसा हो नहीं सका। पेशवा बाजीराव प्रथम, जो कि 1720 से 1740 तक पेशवा रहे, उन्होंने उत्तर की ओर अभियान किया था, परंतु उसके उत्तराधिकारी बालाजी बाजीराव, जो कि 1740 से 1761 के बीच रहा, उनके अधीन मराठा शक्ति ने उत्तर भारत में अपनी उपस्थिति बनाए रखी। उसने न केवल दिल्ली पर अपना वर्चस्व बनाए रखा, अपितु उत्तर पश्चिम में पंजाब से भी अफगानों को खदेड़ने का प्रयास किया। इसके पीछे बाजीराव प्रथम की भविष्यवाणी कि मराठा झंडा कृष्णा नदी से अटक तक फहराएगा, एक उत्प्रेरक की भूमिका निभा रही थी। कुछ समय के लिए यह लक्ष्य प्राप्त भी हो गया, किंतु शीघ्र ही अफगानों ने मराठों को पानीपत के तीसरे युद्ध में पराजित कर दिया तथा मराठे पराजित होने के बाद दक्षिण की ओर लौट गए। मुगल साम्राज्य का विकल्प देने में मराठों की विफलता के क्या कारण थे? अगर हम इस पर विचार करें तो वस्तुतः जिस प्रगतिहीन शक्ति का प्रतिनिधित्व मुगल सम्राट करते थे, करते रहे थे, मराठे भी लगभग उसका ही प्रतिनिधित्व कर रहे थे। मुगल प्रशासन के अंतिम दिनों में आकर जब केंद्रीकृत संरचना टूट गई, तब सामंती तत्व उभर कर आए, परंतु मराठों के अधीन ये तत्व आरंभ से ही प्रभावी रहे थे। पेशवाओं के अधीन जब मराठा शक्ति का विस्तार हुआ तो इसका स्वरूप सामंती होता गया। उदाहरण के लिए मराठा परिसंघ का गठन हुआ। इसके केंद्र में पूना का पेशवा था, जबकि इसके अन्य घटक थे ग्वालियर के सिंधिया, इंदौर के होलकर, नागपुर के भोंसले और बड़ौदा के गायकवाड़। केंद्रीय सत्ता कमजोर हो चुकी थी और मराठा परिसंघ के अन्य घटक पेशवा के मातहत रहने को तैयार नहीं थे। मराठों की राजनीतिक प्रशासनिक संरचना भी, उसमें भी सामंती तत्वों को तत्वों को प्रेरित करने में उनकी कमजोर राजस्व व्यवस्था की अहम भूमिका रही थी। उन्होंने अपने राजस्व की कमी की क्षतिपूर्ति चौथ और सरदेशमुखी जैसे अनियमित करों से करने का प्रयास किया। चौथ पराजित राज्य के कुल राजस्व का लगभग 25 प्रतिशत और सरदेशमुखी कुल राजस्व का 10 प्रतिशत होता था, परंतु इसकी वसूली के लिए संबंधित राज्य पर निरंतर सैन्य दबाव बनाए रखना होता था। चूँकि वसूल किए गए चौथ और सरदेशमुखी का अधिकांश भाग विभिन्न मराठा सरदारों के बीच आवंटित कर दिया गया था, इसलिए ये मराठा सरदार शक्तिशाली बनकर उभरे।
बढ़ती हुई सामंती प्रवृत्ति के कारण शिवाजी के द्वारा स्थापित दक्ष प्रशासनिक संरचना पेशवाओं के काल तक बिखर गई। प्रमुख अधिकारियों के पद वंशानुगत हो गए तथा देशमुख जैसे मराठा जमींदार अत्यधिक शक्तिशाली हो गए। मराठों की प्रशासनिक राजनीतिक संरचना की कमजोरी का मुख्य कारण था मराठा राज्य का कमजोर आर्थिक आधार। चूँकि यह क्षेत्र अधिक उपजाऊ एवं आर्थिक रूप से विकसित नहीं था, इसलिए यह अतिरिक्त आय प्राप्त करने के लिए चौथ और सरदेशमुखी जैसी अनियमित आय पर निर्भर थे, जबकि इन्हें वह अवसर मिला था कि वे कृष्णा तुंगभद्रा दोआब एवं गंगा यमुना दोआब के उपयुक्त क्षेत्र पर नियंत्रण बना सकें और कृषि तथा उद्योग को प्रोत्साहन दे सकें, परंतु उन्होंने इसमें रुचि नहीं दिखाई। जाट राज्य। जाट राज्य की स्थापना मुगलों के विरुद्ध विद्रोह करके हुई थी। सर्वप्रथम औरंगजेब के काल में सोलह में गोकुल जाट और 1686 में राजा राम जाट, जो कि क्षेत्रीय जमींदार थे, उन्होंने विद्रोह किया था। परंतु औरंगजेब की मृत्यु के बाद चूड़ामन जाट एवं बदन सिंह ने स्वतंत्र जाट राज्य स्थापित किया। यह राज्य दिल्ली, आगरा और मथुरा के आसपास स्थापित था। जाट खेतिहरों की एक जाति है जो दिल्ली, आगरा और मथुरा के समीपवर्ती क्षेत्र में रहते थे। जाट नेता सूरजमल को जाटों का अफलातून अर्थात प्लेटो कहा जाता है। सत्रह में सूरजमल की मृत्यु के बाद जाट राज्य का पतन हो गया। रुहेला राज्य। रुहेला राज्य की स्थापना एक अफगान अली मोहम्मद खां ने रुहेलखंड में की थी। इसकी पहली राजधानी आंवला बरेली के पास तथा बाद में रामपुर इसकी राजधानी बना। यह इलाका हिमालय की तराई से गंगा तट से कुमाऊं की पहाड़ी तक फैला हुआ था। अत्यंत उपजाऊ क्षेत्र इसमें आता था। रुहेलों का अवध, दिल्ली और जाटों के साथ लगातार संघर्ष होता रहा। आगे अवध के द्वारा इसे जीत लिया गया। रुहेलों के नेता हाफिज रहमत खान ने बाहरी आक्रमणों से रक्षा के लिए अवध के नवाब वजीर से संधि की और बदले में 40 लाख रुपए देने की बात की। 1773 में रुहेलखंड पर मराठों के आक्रमण के समय अवध के नवाब वजीर ने अंग्रेजी सेना की मदद से उन्हें भगा दिया और संधि के अनुसार रुहेलों से धनराशि मांगी। रुहेल नेता हाफिज रहमत खां द्वारा धनराशि न देने पर अवध ने अंग्रेजों के साथ मिलकर रुहेलों पर आक्रमण किया तथा मीरापुर कटरा के युद्ध अप्रैल 1774 में हाफिज रहमत खां को पराजित कर मार डाला। ईस्ट india कंपनी ने हाफिज रहमत खां के मरने के बाद उसके पुत्र फैजुल्ला खां को रामपुर का शासक बना दिया। अंततः रुहेलों को निर्वासित कर रामपुर का इलाका छोड़कर शेष समस्त क्षेत्र अवध के नवाब शुजाउद्दौला को दे दिया गया। फर्रुखाबाद। उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद क्षेत्र में मोहम्मद खां बंगश ने एक स्वतंत्र राज्य फर्रुखाबाद की स्थापना की।
सिख राज्य। सिख एक धार्मिक पंथ था जो एक समतामूलक समाज की स्थापना पर बल देता था। इसके संस्थापक गुरु नानक देव थे। उनके द्वारा सोलहवीं सदी में इसकी स्थापना की गई थी। पाँचवें गुरु अर्जुन देव ने अमृतसर में एक स्वर्ण मंदिर स्थापित कर सिख पंथ को संगठित किया तथा एक प्रकार का आध्यात्मिक कर भी लगाया। परंतु उस काल की सामंती व्यवस्था में संभवतः इस प्रकार का एक समतावादी पंथ अधिक समय तक नहीं चल सकता था, इसलिए इसकी टकराहट मुगल साम्राज्य से हो गई और फिर मुगल शासक जहांगीर तथा औरंगज़ेब के हाथों क्रमशः पाँचवें एवं नौवें सिख गुरु को शहादत मिली। वैसे तो छठवें सिख गुरु हरगोविंद ने ही सिख पंथ का सैन्यीकरण कर दिया था, परंतु वास्तविक रूप में गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना कर इसे एक ज़्यादा प्रभावी सैनिक संगठन के रूप में ढालने का प्रयास किया। आगे गुरु गोविंद सिंह के बाद बंदा बहादुर ने मुगलों को अपने ढंग से चुनौती देने का प्रयास किया, परंतु वह पराजित हुए और मारे गए। आगे पानीपत के तीसरे युद्ध के बाद मराठों के दक्षिण की ओर लौटने और अफगानों की अफ़गानिस्तान की ओर प्रस्थान करने के कारण जो एक राजनीतिक शून्यता की स्थिति उत्पन्न हुई, उसे सिखों ने भरने का प्रयास किया और सत्रह ईस्वी में कुछ वरिष्ठ सिख सरदार अमृतसर में एकत्रित हुए तथा खालसा के नाम पर एक स्वतंत्र सिख साम्राज्य, सिख राज्य स्थापित करने की घोषणा की। फिर 19वीं सदी के आरंभ में एक योग्य शासक रणजीत सिंह के अधीन सिख राज्य एक शक्तिशाली राज्य के रूप में स्थापित हो गया तथा उसका विस्तार सतलज नदी से लेकर उत्तर पश्चिम में पेशावर और उत्तर में कश्मीर तक हो गया। सिख राज्य से संबंधित कुछ अन्य तथ्य तथ्य इस प्रकार हैं। सत्रह ईस्वी में सिख समुदाय के कुछ गणमान्य सरदार अमृतसर में इकट्ठा हुए। उन्होंने सिक्के ढालकर अपने संघ और पंथ के प्रभुत्व की घोषणा की। गौरतलब है कि अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर सातवां एवं अंतिम आक्रमण सिखों के विरुद्ध ही किया था, फिर भी सिखों को कुचला नहीं जा सका। आगे चलकर सिखों ने पंजाब और कश्मीर पर कब्जा कर लिया। सिख कुल बारह मिसल में विभाजित थे। सिखों के दसवें एवं अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु के बाद गुरु की परंपरा समाप्त हो गई और इसके बाद बंदा बहादुर ने सिखों का नेतृत्व संभाला। बारह मिसलों में से सुकर चकिया मिसल में जन्मे रणजीत सिंह को काफ़ी ख्याति प्राप्त हुई। ये इतिहास में शेर पंजाब के नाम से प्रसिद्ध हैं। मुगल साम्राज्य की परिधि से बाहर के राज्य, मैसूर राज्य। अठारहवीं सदी में मैसूर में आड्यार वंश का शासन था। विजयनगर साम्राज्य विलीन हो चुका था और उसके उत्तराधिकारी राज्य के रूप में मैसूर राज्य स्थापित हुआ। परंतु आड्यार वंश से शक्ति छीनकर एक महत्वाकांक्षी सेनापति हैदर अली मैसूर की गद्दी पर स्थापित हो गया। उसने फ्रांसीसियों की सहायता से सेना का आधुनिकीकरण किया और आधुनिक शस्त्रागारों की स्थापना की। उसने मालाबार के मसाला उत्पादक क्षेत्र पर भी कब्जा किया। आगे उसके उत्तराधिकारी टीपू सुल्तान ने मैसूर के आधुनिकीकरण में विशेष रूप से भूमिका निभाई।
त्रावणकोर का राज्य, केरल का क्षेत्र मुगल साम्राज्य की परिधि से बाहर रहा था। यहाँ कई राज्य स्थापित थे। कालीकट एक प्रमुख बंदरगाह राज्य था, जो जमोरिन के अंतर्गत था। परंतु त्रावणकोर राज्य 18वीं सदी के आरंभिक दशक में मार्तंड वर्मा के अधीन एक प्रमुख राज्य के रूप में उभरा। मार्तंड वर्मा ने अपनी कर एवं वित्तीय प्रणाली को सुधारा तथा सेना का आधुनिकीकरण किया। उसे डचों को पराजित कर भारत से बाहर खदेड़ने का श्रेय दिया जाता है। उसने ब्रिटिश कंपनी को भी अपनी शर्तों पर व्यापार करने की अनुमति दी। आमेर। 18वीं सदी का सबसे सर्वश्रेष्ठ, सबसे श्रेष्ठ राजपूत शासक आमेर का सवाई जयसिंह सोलह से 1743 ईस्वी था। उसने जाटों से लिए गए इलाके में जयपुर शहर की स्थापना की और उसे विज्ञान एवं कला का महान केंद्र बना दिया। वह एक महान खगोल शास्त्री भी था। उसने जयपुर, मथुरा, दिल्ली, उज्जैन एवं बनारस में आधुनिक उपकरणों से सुसज्जित वेधशालाएँ बनाई। जयसिंह ने यूक्लिड की रेखागणित के तत्व, त्रिकोणमिति की बहुत सारी कृतियों और बहुगुणकों को बनाने एवं उसके, उनके इस्तेमाल संबंधी नेपियर की रचना का अनुवाद संस्कृत में कराया। खगोल शास्त्र अध्ययन के लिए उसने एक सारणी बनाई जो जीज मोहम्मद शाही के नाम से जानी जाती है। अठारहवीं सदी के काल के पूर्वार्ध का मूल्यांकन। इस काल के मूल्यांकन में हम तीन विभिन्न प्रकार के विचार पाते हैं। ये इस प्रकार हैं। नंबर एक, ब्रिटिश पक्षधर विद्वानों ने इसे अंधकार का युग करार दिया है और अपने मत के पक्ष में यह सिद्ध करने का प्रयास किया है कि यह केवल राजनीतिक विघटन ही नहीं, बल्कि राजनीतिक अराजकता का काल था, जहाँ एक तरफ़ मुगल साम्राज्य लुप्त हो गया था तथा मराठे लूटपाट मचा रहे थे, वहीं दूसरी तरफ़ आर्थिक स्थिति भी दयनीय अवस्था तक पहुँच गई थी। परंतु अब इस विचार को महत्व नहीं दिया जाता है तथा ऐसा माना जाता है कि यह विचार ब्रिटिश साम्राज्यवादी हित में लाया गया था तथा इसका उद्देश्य 18वीं सदी के पूर्वार्ध को अंधकार का काल घोषित कर 18वीं सदी के उत्तरार्ध में ब्रिटिश की उपलब्धियों को बढ़ा चढ़ाकर दिखाना है। नंबर दो, भारतीय इतिहास लेखन में दो विभिन्न धाराएँ रही हैं। परंपरागत दृष्टिकोण के अनुसार मुगल साम्राज्य के विघटन को पतन और संकट के रूप में देखा जाता रहा है। ऐसा माना जाता है कि एक वृहद साम्राज्य की जगह छोटे छोटे राज्यों की स्थापना ने भारत की राजनीतिक प्रशासनिक संरचना के पतन को सुनिश्चित कर दिया। फिर इन राज्यों के बीच भी परस्पर संघर्ष होते रहे, जिसका फायदा अंततः ब्रिटिश कंपनी को प्राप्त हुआ। इसने मुगल साम्राज्य की अनुपस्थिति तथा भारतीय राज्यों की परस्पर वैमनस्यता से लाभ उठाकर अपने को एक व्यापारिक कंपनी से राजनीतिक शक्ति के रूप में परिवर्तित कर लिया। इस संबंध में अद्यतन विचार हाल के कुछ दशकों में उभर कर आया है। इस दृष्टिकोण के अनुसार इस काल को पतन अथवा अवनति का काल करार देने के बजाय नई संभावनाओं से युक्त काल करार दिया जाना चाहिए।
क्योंकि नंबर एक, जैसा कि पीछे भी हमने देखा है कि भारतीय राजनीतिक संरचना की प्रमुख विशेषता बृहद साम्राज्य नहीं, बल्कि बहुराज्य व्यवस्था रही है। यह भारत की भौगोलिक तथा सांस्कृतिक विविधता के अनुकूल ही है। दूसरा, ये सही है कि मुगल साम्राज्य का विघटन हो गया, परंतु उसके पश्चात जो उत्तराधिकारी एवं अन्य राज्य थे, उन्होंने अपने अपने क्षेत्र में दक्ष प्रशासनिक संरचना कायम की। उन्होंने जमींदारों पर अंकुश लगाया, राजस्व व्यवस्था को सुधारा, व्यापार को संरक्षण दिया तथा बेहतर रूप में कानून व्यवस्था बनाए रखी। उदाहरण के लिए बंगाल, अवध, हैदराबाद, मैसूर, त्रावणकोर आदि राज्य। तीसरा, इस काल को आर्थिक अवनति का काल मानना उचित नहीं है, क्योंकि यह वह काल है जब यूरोपीय व्यापार में वृद्धि के कारण भारत में बड़ी मात्रा में चांदी और सोने जैसी कीमती धातुएं आ रही थीं तथा यूरोपीय कंपनियों के संपर्क से सत्रहवीं सदी में तंबाकू और मक्का तथा आगे चलकर आलू तथा लाल मिर्च व विभिन्न प्रकार की बागवानी फसलों की खेती आरंभ हुई। इससे कृषि अर्थव्यवस्था का मौद्रीकरण हुआ। चौथा, एक तरफ भले ही मुगल साम्राज्य का विघटन हुआ, परंतु मुगल काल की स्थापत्य कला, चित्रकला, संगीत कला ये सभी क्षेत्रीय स्तर पर प्रसारित हो रही थी। इतना ही नहीं बल्कि क्षेत्रीय शासकों के द्वारा भी धार्मिक सद्भाव की नीति को प्रोत्साहन दिया गया था। अतः इन कारणों से अगर हम देखें तो अब 18वीं सदी के पूर्वार्ध के काल को पूर्व आधुनिक काल के रूप में देखा जाने लगा है। अब 18वीं सदी के पूर्वार्ध में सामाजिक सांस्कृतिक जीवन कैसा था उस पर एक नज़र डालते हैं। 18वीं सदी के पूर्वार्ध में सांस्कृतिक और सामाजिक ढांचा समरूप नहीं था। समाज में जाति प्रथा का प्रचलन था और जातियां ही पेशे को निर्धारित करती थीं। समाज में अंतरजातीय विवाहों की मनाही थी। पर्दा प्रथा अधिकतर उत्तर भारत के उच्च वर्गों की महिलाओं में प्रचलित थी, परंतु दक्षिण भारत में उसका प्रभाव नहीं था। बहुपत्नी प्रथा के साथ साथ बाल विवाह भी पूरे देश में प्रचलित था। सती प्रथा अधिकतर उच्च जातियों में प्रचलित थी। दहेज देने की कुप्रथा विशेषकर बंगाल और राजपूताना में व्यापक रूप से प्रचलित थी। अठारहवीं सदी का परिवार पितृसत्तात्मक था, परंतु केरल में परिवार मातृ प्रधान था। पतनोन्मुखी मुगल साम्राज्य के कारण प्रांतीय दरबारों में चित्रकला की कांगड़ा और राजपूत शैली आदि का विकास हुआ। तो यह था अठारहवीं सदी का पूर्वार्ध। तो यह था आधुनिक भारत का इतिहास श्रृंखला का भाग एक। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो कृपया इसे subscribe कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए। Thank you, धन्यवाद।